मेरा नाम डॉक्टर मनीराम राणा है। मैं जिला समन्वयक हूँ गायत्री परिवार का, यहाँ जिला कुल्लू। और मानव में देवत्व का उदय और धरती पर स्वर्ग का अवतरण का लक्ष्य लेके गायत्री परिवार चला हुआ है और पूरे भारत और विश्व में हमारे कार्यक्रम चलते हैं। इसी कार्यक्रम की श्रृंखला में इक्यावन कुंडी गायत्री महायज्ञ तेगुबेहड़ में होने जा रहा है और वहाँ मूर्तियों की प्राण प्रतिष्ठा भी है। और इस कार्यक्रम की विशेषता ये है कि यहाँ पर ब्रह्मवादिनी बहनों की टोली आके ये सारे कार्यक्रम करवा रही हैं। कल दस बजे से लेकर तीन बजे तक हमारा कलश यात्रा रहेगी, जो तेगुबेहड़ गायत्री शक्तिपीठ से चल के भुंतर पुल होते हुए जिया संगम जो ब्यास और पार्वती नदी के वहाँ तक जाएगी, वहाँ से वापस। और उसके बाद तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक जो है संगीतमय प्रवचन होगा। परसों बीस तारीख को शनि संडे भी है और तब सभी लोग जो है वहाँ पर यज्ञ में शामिल होंगे। और ये विशेष देव पूजन होगा। इसमें सपत्नीक जो है हमने बहुत सारे मतलब जोड़ों को बुलाया है और सभी इसमें आमंत्रित हैं। और उसके बाद शाम को यही कार्यक्रम रहेगा और 22 तारीख को हमारा मतलब जो है पूर्णाहुति होगी। और ये कार्यक्रम इसलिए भी किया जा रहा है ताकि जनमानस के भावनात्मक परिष्कार के लिए ये कार्यक्रम है कि जनता का भावनात्मक स्तर बदलेगा, उसकी सोच बदलेगी तो दुनिया बदलेगी। आजकल की जितनी भी विकट परिस्थितियां हैं, यज्ञ के माध्यम से सब तक ये बात पहुँचे। इसलिए हम सभी जितने भी धर्म प्रेमी हैं, जितने भी भाई बहन हैं, सबको हम आमंत्रित करते हैं कि इस यज्ञ में आएँ और कार्यक्रम की शोभा बढ़ाएं। धन्यवाद।